Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, I hope आप सभी लोग हैप्पी एंड हेल्थी होंगे। Friends, पिछली वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे Inorganic Chemistry के, जो चैप्टर नंबर वन परमाण्विक संरचना atomicstructure से हैं। तो Friends, इस वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो Friends, वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए Friends शुरू करते हैं। प्रभावी नाभिकीय आवेश किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर होगा Friends, किसी परमाणु में किसी भी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन जितना नाभिकीय आवेश वास्तव में अनुभव करता है उसे प्रभावी नाभिकीय आवेश कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, प्रभावी नाभिकीय आवेश का गणितीय व्यंजक क्या है? तो यह है friends Z effective equal to Z minus sigma, जहां पर जेड इफेक्टिव क्या है, प्रभावी नाभिकीय आवेश है, जेड बराबर क्या है, वास्तविक नाभिकीय आवेश है, और सिग्मा क्या है, परिरक्षण एवं आवरण स्थिरांक है। इलेक्ट्रॉन के कूदने में ऊर्जा परिवर्तन का आकलन किस समीकरण द्वारा किया जाता है? तो Friends ये किया जाता है प्लांक समीकरण द्वारा। नेक्स्ट, परमाणु तथा अणु के इलेक्ट्रॉनों के तरंग फलन को क्या कहते हैं? तो इसे फ्रेंड कक्षक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वह क्षेत्र जिसमें इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना सर्वाधिक होती है क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है Friends कक्षक। Friends, यदि इस बार ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में हमारा एग्जाम नहीं होता है और प्रॉपर ईयरली के जैसे ही होगा, तो Friends इसमें लघु उत्तरीय प्रश्न भी आते हैं जिसमें ये भी पूछा जा सकता है कि कक्षक किसे कहते हैं। तो Friends आपको सिंपली लिखना है, वह क्षेत्र जिसमें इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना सर्वाधिक होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इलेक्ट्रॉन संक्रमण के स्पेक्ट्रल रेखा का तरंगदैर्ध्य किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो ये होता है Friends संक्रमण में संलग्न इलेक्ट्रॉनों की संख्या की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, यदि किसी इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता शून्य हो तो उसकी गति में अनिश्चितता का मान होगा, तो होगा Friends इनफाइनाइट या अनंत। विद्युत चुंबकीय विकिरण में किसकी उच्चतम तरंगदैर्ध्य होती है? तो ये होती है Friends रेडियो तरंग की। एच परमाणु में किस इलेक्ट्रॉन संक्रमण को अधिकतम ऊर्जा की आवश्यकता होगी? तो ये होगी Friends n equal to one से एन इक्वल टू टू तक के। यदि किसी परमाणु का n equal to two, L equal to zero, M equal to zero, S equal to plus minus one by two हो तो वह परमाणु वह परमाणु होगा Friends बी यानी बोरॉन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, इलेक्ट्रॉन होता है तो Friends इलेक्ट्रॉन एक बीटा कण होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग किस पर निर्भर करता है? तो Friends किसी भी इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग वो हमारी चक्रण क्वांटम संख्या पर निर्भर करता है।
इलेक्ट्रॉन के एन इक्वल टू थ्री स्तर में, स्तर से एन इक्वल टू वन स्तर में संक्रमण से प्राप्त होता है। तो इससे Friends हमें उत्सर्जन स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। जेड थर्टी सेवन के संयोजकता कक्षक में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की क्वांटम संख्याओं के सही मान का क्रम है। तो ये होगा Friends फाइव जीरो जीरो और प्लस वन बाई टू, जिसमें Friends फाइव हमारी मुख्य क्वांटम संख्या होगी, जीरो एजीमुथल क्वांटम संख्या होगी और जो सेकंड जीरो है वो हमारा चुंबकीय क्वांटम संख्या होगी और ये plus minus one by two हमारी चक्रण क्वांटम संख्या होगी। Question number forty nine, D इलेक्ट्रॉनों के लिए एजीमुथल क्वांटम संख्या का मान कितना होता है? तो ये होता है Friends तीन। हाइड्रोजन परमाणु में कौन से कण होते हैं? तो इसमें Friends प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, चुंबकीय क्वांटम संख्या से ज्ञात होता है। तो इससे Friends आयनों में कक्षकों की विन्यासिता का हमको ज्ञान होता है। Question number fifty two, hydrogen spectrum में लीमेन श्रेणी की विभिन्न रेखाएं प्राप्त होती हैं। ये होती हैं Friends पराबैंगनी क्षेत्र से या यूवी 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 क्षेत्र से। क्वेश्चन नंबर 53, हाइड्रोजन परमाणु के किस इलेक्ट्रॉनिक स्तर द्वारा इलेक्ट्रॉन तो शोषित हो सकता है परंतु फोटोन का विसर्जन नहीं हो सकता? तो ये होता है Friends वन एस में। Question number next, N A positive किसके सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो ये Friends एल आई पॉजिटिव के। क्वेश्चन नंबर 55, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। तो ये Friends वन एस टू भारी कण है। तो Friends इसको आप इसकी में आपके पास ऑप्शन में कुछ भी दे सकते हैं, अल्फा बीटा गामा करके। तो Friends जो सबसे भारी कण है वो अल्फा कण होता है। एक कक्षक में अधिकतम इलेक्ट्रॉन होते हैं। Friends आई होप आप सभी को पता ही होगा, ये होते हैं two N square. Question number next, अधिकतम इलेक्ट्रॉन एन सेल में होते हैं। तो Friends थर्टी टू, मतलब एन सेल से तात्पर्य है जो सबसे अंतिम कोश होगा उसमें अधिकतम इलेक्ट्रॉन थर्टी टू हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, अगर इलेक्ट्रॉन का चक्रण क्वांटम संख्या प्लस वन बाई टू तथा चुंबकीय क्वांटम संख्या माइनस वन हो तो उपस्थित नहीं होगा। तो Friends क्या उपस्थित नहीं होगा? एस ऑर्बिटल उपस्थित नहीं होगा। मूल अवस्था में क्रोमियम परमाणु का सही इलेक्ट्रॉनिक संरचना है। तो ये Friends ए आर मतलब ऑर्गन Friends जो कि नोबल गैस है three D five four S one. तो Friends इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की जो हो जाएगा वो ए आर यानी argon three D five four S one. तो थैंक यू Friends, वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद और आप अच्छे से मेहनत कीजिए। थैंक यू Friends, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you very much.